Hello everyone, welcome back to my channel Kavish academy. इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे central university MSc life science 2020 paper solution. So इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 66 से लेके 85 तक। बाकी की जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं चैनल वीडियो को। अगर आपने मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है then please subscribe my channel. Question number 66, a phage that destroy the host cell is is called. तो इससे समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि लाइटिक साइकिल क्या होता है, लाइसोजेनिक साइकिल क्या होता है। देखो लाइटिक साइकिल का मतलब क्या होता है कि भाई मान लो ये बैक्टीरियोफेज है, ये बैक्टीरियोफेज अपना जेनेटिक मटेरियल इसके अंदर इंसर्ट करा है होस्ट सेल के अंदर, तो यहाँ पे वो होस्ट सेल के साथ डिवाइड होता रह रहा है, होता रह रहा है। उसके बाद में क्या हो रहा है कि जब वो पूरा लाइक मैच्योर हो जाता है तो होस्ट की सेल को लाइसिस करके बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, होस्ट की सेल को लाइसिस कर रहे हैं, ओके, उसको हम बोलते हैं लाइटिक साइकिल। सेकेंड है आपका लाइसोजेनिक साइकिल। लाइसोजेनिक साइकिल में कुछ नहीं होता है, सिंपल सा बैक्टीरियोफेज है एंड ये बैक्टीरियोफेज अपना जो जेनेटिक मटेरियल है इंसर्ट कर रहा है एंड इसका जेनेटिक मटेरियल इसके साथ इंटीग्रेट हो जाएगा, मीन्स ये इसके साथ जुड़ जाएगा। जैसे जैसे होस्ट की सेल का जो जेनेटिक मटेरियल डिवाइड हो रहा है, उसकी सेल भी डिवाइड हो रही है, वैसे वैसे जो बैक्टीरिया का जो जेनेटिक मटेरियल वो भी डिवाइड होता रहता है। Okay, lysogenic cycle lytic cycle में भी चेंज हो जाती है कभी कभी। ओके, तो ये होता है आपका lyso lytic cycle and lysogenic cycle के बारे में। तो इसके अंदर दो वर्ड आते हैं आपके, एक होता है विरुलेंट फेज, एक होता है आपका टेम्परेट फेज। विरुलेंट फेज का मतलब क्या होता है कि अगर कोई फेज रेप्लिकेट हो रहा है through the lytic cycle, only lytic cycle के थ्रू, उसको हम बोलेंगे विरुलेंट फेज। तो देखो virulent phase only lytic cycle, और इस साइकिल के अंदर क्या होता है, होस्ट की सेल क्या होती है, डेस्ट्रॉय होती है ना, डेस्ट्रॉय देखो, देखो यहाँ पे लाइसिस हो रहा है, सो ऑप्शन नंबर आपका होगा ए करेक्ट। सेकेंड है आपका टेम्परेट फेज। देखो टेम्परेट फेज के अंदर क्या होता है, अगर कोई सेल लाइटिक साइकिल से आ, या फिर लाइसोजेनिक साइकिल दोनों का अगर यूज़ करके अगर कोई डिवाइड कर रही है तो उसको हम बोलते हैं temperate phase. Okay, so so all over आपका जो आंसर होगा that is option number A. Question number 67, hospital acquired infection are known as. Hospital acquired infection means hospital से कोई इन्फेक्शन एक्वायर हुआ मिला, उसको हम और क्या बोलते हैं। तो देखो hospital acquired infection that is also known as the health care infection, health care acquired infection and the nosocomial infection. Option number C में दे रखा है नैसोक्रोमियल इन्फेक्शन। एंड uh, इसका डेफिनेशन क्या होता है, are the infection that patient get while receiving treatment of the medical and the surgical condition. Okay, so option number आपका होगा C correct. Question number 68, which one of the following is not an antibiotic. इनमें से कौन सी एंटीबायोटिक नहीं है। तो देखो सबसे पहले चीज़ ये आती है कि एंटीबायोटिक होता क्या है। Antibiotic is the anti microbial substance acting against the bacteria, means bacteria के अगेंस्ट कोई चीज़ वर्क कर रही है वो उसको हम बोलते हैं एंटीबायोटिक, मीन्स बैक्टीरिया को किल करते हैं ना। Option number first that is the ampicillin. देखो एम्फीसिलिन क्या है, एक एंटीबायोटिक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, नॉट एन एंटीबायोटिक, तो ये तो होगा नहीं, है ना।
ऑप्शन नंबर बी क्या दे रखा है, दैट इज़ द सिफेलोस्पोरिन, ये अगेन एंटीबायोटिक है जो कि मोल्ड एक्रोमियम से डिराइव्ड होती है, तो ये भी होगा नहीं। सी है आपका स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये भी आपका एंटीबायोटिक है, लाइक ट्यूबरक्लोसिस, माइकोबैक्टीरियम है ना, इन सबको इन्फेक्शन लाइक उसके सब का ट्रीटमेंट करने में यूज़ आता है, तो ये भी आपका एंटीबायोटिक है, तो ये भी आपका होगा नहीं। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, नॉट एन एंटीबायोटिक है ना, तो तीनों की तीनों एंटीबायोटिक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ में क्या दे रखा है, नन ऑफ अबव, तो ये होगा आपका correct answer. So option number D होगा correct. Question number 69, glycoprotein project, uh, projection that serve to attach coronavirus 19 to human host are called. तो ह्यूमन की सेल के ऊपर जो, uh, जो कोरोना वायरस अटैच हो रहा है, है ना, तो वो जो प्रोजेक्शन लाइक जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ना ऊपर, वो जहाँ हमें बाहर की साइड जो दिखता है वो ग्लाइकोप्रोटीन का बना होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं। सिंपल सी बात, ये जो है ना इसकी बात की जा रही है, ये तो होस्ट के सेल को रिकॉग्नाइज करेगी एंड इसको हम क्या बोलते हैं, स्पाइक्स बोलते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आपका option number A. Corona virus का वही मैंने आपको बोला कि इसके ऊपर एक ना एक क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा, है ना। तो उसके बारे में क्या जितनी इन्फॉर्मेशन, लाइक सबसे पहले हमें पेंडेमिक सिचुएशन कब हुआ था, सबसे पहले लाइक, अ, लॉकडाउन कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ना, उसका जेनेटिक मटेरियल क्या है वगैरह। तो उसके टाइम जितनी भी इन्फॉर्मेशन है ना, जितनी भी आपको कोरोना के ऊपर इन्फॉर्मेशन मिलती है वो सब के सब ले लो, बिकॉज एक दो क्वेश्चन तो आपको यहाँ पे मिल ही जाएंगे। ओके, तो एक दो क्वेश्चन तो आपको यहाँ पे मिल ही जाता है। अ, ये जो क्वेश्चन है 26 है ना, तो मैंने, अ, जो पार्ट सेकंड वीडियोस के अंदर बताया, करेक्ट कर लेना। ये जो सेल विद इन सेल है ये आपका एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी के ऊपर है। ओके, तो यहाँ पे जब आप एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी अगर आपको पता होगी तो इस क्वेश्चन का आप अच्छे से कर लोगे। तो वैसे उसको भी हम वो कंसेप्ट भी आप अप्लाई कर सकते हो। वही है कि chloroplast, mitochondria double membrane structure होता है। राइबोसोम ध्यान रखना, वहाँ पे मैंने सिंगल मेम्ब्रेन बताया था, ये नॉन मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है। ओके, एंड एंडो एंडोप्लाज्मिक वो तो सिंगल मेम्ब्रेन है। तो यहाँ पे वही है कि प्लांट एंड एनिमल दोनों के अंदर प्रेजेंट होना चाहिए। तो क्लोरोप्लास्ट तो आपको पता है कि है प्लांट के अंदर प्रेजेंट होता है, एनिमल के अंदर होता नहीं, तो ये तो होगा नहीं। सो आंसर आपका होगा बी, माइटोकॉन्ड्रिया। इसके अंदर कुछ नहीं है, सिंपल सा कोई सेल है, सेल के अंदर पहले ज़माने में बोला जाता है कैसे लाइक इवॉल्व कैसे हुआ ना, कि अगर उसने एरोबिक बैक्टीरिया को इंगल्फ कर लिया, ओके, एरोबिक बैक्टीरिया को इंगल्फ कर दिया तो माइटोकॉन्ड्रिया बना लिया, एंड देन, uh, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया को इंगल्फ किया तो उसके अंदर जो सेल के अंदर क्या फॉर्मेशन हो गया, क्लोरोप्लास्ट का फॉर्मेशन हो गया। तो ऐसा, ऐसा बैक-, ऐसी सेल जिसने, अ, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया को इंगल्फ नहीं किया तो उसके अंदर एब्सेंट हो गया, मीन्स क्लोरोप्लास्ट नहीं था तो नहीं होगा, मीन्स एनिमल की सेल ने उसने, अ, फोटोसिंथेटिक, अ, बैक्टीरिया को इंगल्फ नहीं किया था, इसलिए, इसलिए इसके, इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट एब्सेंट होता है। ओके, तो ये क्वेश्चन आपको तभी समझ में आएगा जब आप एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी को अच्छे से देखोगे, तो इसके बारे में एक बार, अ, बेसिक नॉलेज ले लेना। ओके, Now question number 70, uh, which one of the following immunoglobulin IG give primary immune response. तो ये क्वेश्चंस, ये जो इम्यूनोग्लोबिन की जो क्वेश्चन, सॉरी, uh, ये जो इम्यूनोलॉजी है उसकी क्वेश्चंस, बेसिक क्वेश्चंस होते हैं जितने भी, वो सारा आप कहीं पे भी आपको यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएगी बेसिक इम्यूनो, इम्यूनोलॉजी के ऊपर क्वेश्चंस, तो आप ये देख सकते हो, तो वहाँ से आपको बेसिक आइडिया हो जाएगा। तो कुछ नहीं है, सिंपल से बेसिक क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, ज़्यादा डीप नहीं पूछते हैं। सबसे पहले तो आपको एंटी, एंटीबॉडीज़ होती है, उसके सबका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए एंड उसका फंक्शन, बस इतना इतना आपने कर लिया ना तो आपके लाइक एक दो क्वेश्चंस वहाँ से तो आपको मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या बोला गया है, प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स। ओके, तो जो प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स है सबसे ज़्यादा जो शो करता है दैट इज़ द आईजीएम, उसके बाद शो करता है आईजीए। ओके, एंड जो सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स होता तो आपका जो आंसर होता है आपका आईजीजी। तो ये चीज़ ध्यान रखना। Now question number 71, the monoclonal antibody recognise. तो देखो एंटीबॉडी है तो किसको रिकॉग्नाइज करेगी, एंटीजन को करेगी। एंटीजन में भी आपको पता है कि लाइक ये एंटीबॉडीज़ है और ये मान लो एंटीजन है, तो एंटीबॉडी का ये जो पार्ट जो रिकॉग्नाइज कर होता है that is the paratope. Okay, and जो एंटीजन का जो पार्ट जो एंटीबॉडी से रिकॉग्नाइज करता है दैट इज़ द एपिटोप, है ना, ये रहा एपिटोप। तो यहाँ पे, अ, एंटीजन तो ठीक है, एंटीजन हो सकता है, बट यहाँ पे उससे भी मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर होगा आपका एपिटोप। जो एपिटोप से वो क्या करेगा, रिकॉग्नाइज होगा ना, एंटीबॉडी इससे रिकॉग्नाइज होगी। सो ऑप्शन नंबर सी होगा आपका correct. Question number 72, which one of the following enzyme is, uh, required for a photo reactivation of DNA? Okay, तो ये जो क्वेश्चन है आपका, ये जो क्वेश्चन है आपका डीएनए, अ, रिपेयर मैकेनिज्म से। तो देखो, अ, डीएनए जो रिपेयर मैकेनिज्म है वो आपका टू टाइप का होता है, वेट, टू टाइप का होता है। एक होता है आपका डायरेक्ट रिपेयर मैकेनिज्म एंड दूसरा आपका होता है एक्सीजन रिपेयर मैकेनिज्म। ओके, एक होता है डायरेक्ट रिपेयर मैकेनिज्म, एक होता है आपका एक्सीजन रिपेयर मैकेनिज्म। जो direct repair mechanism in the E coli, fungi, yeast, plant है ना, लोअर वर्टिब्रा, इनके अंदर। तो इसके अंदर एक टाइप होता है that is the photo reactivation. क्या फोटो ये दे, दे रखा ना क्वेश्चन के अंदर फोटो रीएक्टिवेशन। अब देखो फोटो रीएक्टिवेशन क्या होता है, ये मैंने बता दिया कि E coli, fungi, yeast, plant and lower vertebrate के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। इसके अंदर क्या होता है कि मान लो ये डीएनए, ध्यान से सुनना, डीएनए है, ये थाइमिन है और ये क्या है, एडेनिन है। आपको पता है कि जो थाइमिन है एडेनिन के साथ कैसा बॉन्ड बनाता है, डबल बॉन्ड बनाता है। मान लो कि बाहर से सनलाइट, ऊपर से सनलाइट आई और सनलाइट गिरी, तो आपको पता है कि ओजोन लेयर डिप्लेट हो रही है, उसकी वजह से जो ओजोन लेयर क्या करती है, यूवीबी को प्रिवेंट करती है, बट ओजोन लेयर के डिप्लेशन के कारण हमारे अर्थ के अंदर यूवीबी लाइट आ रही है। ओके, एंड ये जो यूवीबी है यूवीबी है वो क्या करती है, जब हमारे स्किन के ऊपर गिरती है, हमारे ऊपर भी या फिर ई कोलाई फंजाई, हम इसकी बात कर रहे हैं, ये तो जो रिपेयर मैकेनिज्म है ना फोटो रिएक्टिवेशन, वो ई कोलाई फंजाई उनके अंदर होता है। तो वो अगर उनके ऊपर गिरती है तो क्या होता है कि जो ए टी के साथ बॉन्ड बनाया था वो टी टी के साथ बॉन्ड बनाना स्टार्ट हो जाएगा। वेट, टी टी के साथ डबल बॉन्ड बना लेगा, ओके, तो ए बेचारा खाली रह जाएगा, इसके साथ बॉन्ड बनाएगा नहीं, तो ये कंडीशन हो जाती है। अब इस कंडीशन को सही करना है, सही करना है मीन्स हमें क्या करना होगा, डीएनए को रिपेयर करना होगा। तो डीएनए को रिपेयर करना है मीन्स डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म यूज़ करना होगा, और वो रिपेयर मैकेनिज्म होता है that is a photo reactivation. इस रिपेयर मैकेनिज्म में क्या होता है कि मान लो कि ये, अ, ये ऐसा हो गया, थाइमिन डाइमर का फॉर्मेशन हो गया, कोई भी पायरिमिडिन डाइमर का फॉर्मेशन हो जाता है, जरूरी नहीं थाइमिन, मैं तो एग्जाम्पल बता रही हूँ आपको। तो अगर उसके ऊपर मैं, अ, ब्लू लाइट दूँ, ओके, ब्लू लाइट प्लस एक देते हैं डीएनए फो-, फोटोलाइज, एक एंजाइम है, डीएनए फोटोलाइज ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, एंड ब्लू लाइट। तो क्योंकि डीएनए फोटोलाइज क्या होता है, ब्लू लाइट की प्रेजेंस में एक्टिव रहता है, फिर वो क्या करता है कि इस थाइमिन डायमंड को तोड़ देता है। अब तोड़ेगा तो, अ, थाइमिन डायमंड ब्रेक हो जाएगा, फिर अगेन वो इस पोजीशन में आ जाएगा ना, वो ए के साथ बॉन्ड बनाने लग जाएगा। तो ब्लू लाइट प्लस, अ, डीएनए फोटोलाइज की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे कौन सा एंजाइम की ज़रूरत होती है, that is the DNA photolyase. Option number आपका होगा बी करेक्ट। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ऑप्शन नंबर ए में क्या दे रखा है, डीएनए फोटोलाइगेज। तो लाइगेज का मतलब जोड़ना होता है ना, तोड़ना नहीं होता। लाइगेज का मतलब तोड़ना, तो बी आपका सही है। एपी एंडोन्यूक्लियस, ये तो आपका एक्सिजन रिपेयर मैकेनिज्म के अंदर आ जाता है, उसके अंदर भी न्यूक्लियोटाइड एक्सिजन रिपेयर मैकेनिज्म से ना, बेस्ड एक्सिजन रिपेयर मैकेनिज्म उसके अंदर आएगा। डीएनए ग्लाइकोसाइलेज, वहाँ पे भी एक, अ, एंजाइम यूज़ करते हैं। तो ओवरऑल चीज़ ये है कि इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपका B, option number B, DNA photolyase. Question number 73, which among the following is causal reagent for swine flu. देखो कितना सिंपल सा क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर बी में आपको क्या दे रखा है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ये तो पता है आपको मलेरिया कॉज करते हैं, तो ये तो होगा नहीं, स्वाइन फ्लू तो करेगा नहीं। सी में आपका क्या दे रखा है, साल्मोनेला टाइफाइड, तो टाइफाइड मीन्स टाइफाइड कॉज कर रहा है, ये तो होगा नहीं। एंड कोविड नाइन्टीन सबको पता है कोरोना कॉज करेगा, है ना, तो मीन्स ऐसे ही आपका तीनों के तीनों ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो गए ना। सो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा आपका correct, H one N one virus, swine flu. Okay, so option number first होगा आपका correct. Question number 74, vascular bundle are absent in. तो जो वास्कुलर बंडल है आपको पता है टेरिडोफाइट एंड द ब्रायोफाइट के अंदर एब्सेंट, एब्सेंट होता है। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा सी करेक्ट, यहाँ पे दे रखा है ना टेरिडोफाइटा। बाकी जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म तो होता ही है प्रेजेंट।
Question number 75, name of the plant, uh, plant hormone that is responsible for ripening of fruit. तो ऐसा कौन सा प्लांट हार्मोन है जो कि रैपनिंग ऑफ फ्रूट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? तो आपने सुना होगा, देखो ये जो प्लांट हार्मोन है वो आपको अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि कौन कौन से इथाइलिन, ऑक्सीन, साइटोकाइनिन, जिबरलिन है ना, इन तीनों के बारे में, चारों के बारे में जो इसका फंक्शन है वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं क्वेश्चन में आपको कभी किसी और का फंक्शन, कभी ऑक्सीन का, कभी साइटोकाइनिन का मीन्स दे ही देते हैं ना, एब्सिसिक एसिड उसका भी दे देते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो रैपनिंग ऑफ फ्रूट का जो रिस्पॉन्सिबल होता है that is the ethylene, option number A होगा आपका करेक्ट। इसके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। इसका फंक्शन एक होता है एब्सिसन। एब्सिसन का मतलब होता है सेपल, पेटल, लीफ, फ्रूट है ना, सब फॉल सब गिर जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं एब्सिसन। फ्रूट रैपनिंग है ना, क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से भी होती है, नॉन क्लाइमेटिक की वजह से, वजह से भी होती है। अ, या थर्ड आपका इसका फंक्शन होता है involve in biotic and abiotic stress. Okay, means बाहर से कोई पैथोजन का अटैक हो गया तो वो हो गया ना biotic stress. And abiotic like बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है या फिर पानी नहीं है तो वो हो गया abiotic stress. So option number, uh, तो उसका कंडीशन में इथाइलिन का सिक्रेशन होता है। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा एक correct. Question number seventy nine, seventy six, which one of the following technique use for DNA fingerprinting for human being. Human being के अन-, अ, लिए कौन सी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग यूज़ करते हैं? पता है वो तो हम कौन से करते हैं, R F L P, that is the restriction fragment length polymerase. Okay, so option number आपका होगा ए करेक्ट। ये जो टेक्निक्स है सबकी साइज, एक तो फिंगर प्रिंटिंग वाले टेक्निक्स है, पीसीआर टेक्निक है, और भी जो सारी टेक्निक्स है, या फिर, अ, होता है southern blotting, western blotting, western blotting, इन सब के बारे में आप थोड़ा नॉलेज ले लेना। इसकी लाइक एप्लीकेशन क्या क्या है, क्या क्या यूज़ है, सिंपल सा आपको बेसिक वीडियो देखनी है। ओके, सो वो आप ध्यान रखना, इसके बारे में एक दो क्वेश्चंस आपको मिल ही जाते हैं टेक्निक के ऊपर। क्वेश्चन नंबर, अ, क्रोमेटोग्राफी के ऊपर भी मिल जाता है। अ, question number 77, which one of the following is genetically modified crop. तो जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप की आपको पता ही एग्जांपल है ना, ट्वेल्थ से पढ़ते आ रहे हो, BT brinjal, golden rice, Flavr Savr tomato, so means तीनों है आपका, तो all of above correct answer होगा। Question number 78, which technique were use for qualitative estimation DNA in plant. तो देखो क्या होता है ना, एक होता है आपका, अ, क्वालिटेटिव, एक हो, अ, एक होता है आपका क्वांटिटेटिव, है ना, एक होता है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव का मतलब होता है उस डीएनए को, सैंपल को हम साइज के अकॉर्डिंग सेपरेट कर रहे हैं, तो वो होता है क्वालिटेटिव एस्टिमेशन। अगर उसको हम, अ, उसकी मास के बेस पे सेपरेट करते हैं तो वो होता है आपका क्वालिटेटिव। ओके, तो ये दोनों बेसिक डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे साइज़ के बेसिस पर अगर डीएनए को लाइक एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो साइंटिफिकेशन तो होगा नहीं, है ना, साइंटिफिकेट करना तो उसमें अब साइज़ को पता लगेगा नहीं। इलेक्ट्रोफोरेसिस, इलेक्ट्रोफोरेसिस, अ, इलेक्ट्रोफोरेसिस। इलेक्ट्रोफोरेसिस अपने एक टेक्निक है जिसके अंदर जो डीएनए है रन करता है ना, फिर उसकी साइज़ के अकॉर्डिंग हम उसको सेपरेट कर लेते हैं। तो ये आपका होगा correct answer, that is option number B. C आपका इलेक्ट्रोफोरेसिस हो गया। सी आपका इलेक्ट्रोपोरेशन। इलेक्ट्रोपोरेशन कुछ नहीं है, सिंपल सा लाइक ये सेल है, बाहर से कोई, ये इसका न्यूक्लियस है, अब बाहर से कोई डीएनए है, मुझे इसको न्यूक्लियस के अंदर इंसर्ट कराना है, तो मीन्स इसके, इसकी सेल को हम क्या करेंगे, लाइसिस करेंगे, पोर करेंगे, इस टेक्निक को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोपोरेशन। ओके, सो ये भी आपका, ये भी कोई डीएनए के अमाउंट का एक्सट्रैक्ट करने का तो है नहीं, सो ये भी आपका नहीं होगा, तो ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, तो ऑल ऑफ अबव ऐसे ही नहीं होगा। सो ऑप्शन नंबर बी होगा आपका करेक्ट। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या एक टेक्निक है use to separate DNA, RNA and protein on the basis of their size. किसी को भी सेपरेट कर सकता है उसकी साइज के अकॉर्डिंग, ओके, या फिर उसके चार्ज के according. Now question number 79, which one of the following cloning vector incorporate higher length DNA fragment. ये क्वेश्चन भी रिपीटेटिव है, बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम में पूछा जाता है। कुछ नहीं है, सिंपल से आपको वेक्टर्स की साइज़ पता होनी चाहिए। अब देखो इनमें से सबसे ज़्यादा किसकी साइज़ दिख रही है आपको? B S C is the bacterial artificial chromosome, इसकी तो है नहीं। Y A C that is the yeast artificial chromosome, इसकी साइज सबसे ज़्यादा दिख रही है ना, hundred to three hundred three thousand K B. So option number आपका होगा B correct. Question number 80, the technique is used to deduce the nucleotide of DNA fragment following desired protocol. Okay, तो ऐसी कौन सी टेक्निक है? देखो अ, यहाँ पे अ, क्या करते हैं कि अ, पहला ऑप्शन क्या है आपका, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है? Is the technique use to separate DNA fragment according to their size. Size के अकॉर्डिंग डीएनए को सेपरेट करना है। यहाँ पे हम किसी डीएनए के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड है उसका पता नहीं लगा रहे हैं ना, तो ये तो होगा नहीं gel electrophoresis. Option number B आपका क्या है, डीएनए सीक्वेंसिंग। डीएनए सीक्वेंसिंग क्या होता है? The process by, sorry is the process of determining the nucleic acid sequence. ये आपका होगा करेक्ट आंसर। क्यों होगा? क्योंकि डिड्यूस मीन्स पता लगाना ना, detecting the nucleotide of DNA fragment. So यहाँ पे यही तो हो रहा है, determining the nucleic acid sequence या फिर order of nucleotide, uh, in DNA. So option number आपका होगा बी करेक्ट। पीसीआर, पीसीआर तो आपको पता है डीएनए की कॉपीज बनाना ना, जो डिजायर डीएनए हमारे पास उसकी मल्टीपल कॉपीज बनाना। सो ये तो होगा, होगा नहीं, और ऑल ऑफ अबव तो ऐसे ही नहीं होगा। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा B correct. Question number 81, uh, secondary metabolite are produce through. तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट, तो ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को रिमूव कर दिया गया था क्योंकि यहाँ पे इनमें से चारों में से कोई भी आंसर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स क्या होता है, एक आप ये बोल सकते हो प्लांट के अंदर, प्लांट के अंदर सीक्रेट होता है ना, प्लांट हार्मोन भी बोल सकते हो। तो मीन्स ज़रूरी नहीं है कि सीक्रेट हुई हो, बट ये सिंपल इसका फंक्शन ये होता है कि कोई बाहर से कोई पैथोजन या अबायोटिक स्टेज आता है, उस कंडीशन में ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट बनते हैं। ये अलग अलग क्लासेस होते हैं लाइक टर्पीन्स, फिनोलिक, एल्कोलॉइड्स, है ना, ग्लाइकोसिडीज। तो ये सारे आपकी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के एग्जाम्पल है। सो ऑप्शन नंबर कोई भी नहीं होगा ना। इस क्वेश्चन के लिए बोनस मिला था last time. Question number 82, which one of the following method use synthesize desired DNA sequence in vitro. In vitro का मतलब क्या होता है? लैब के अं-, लैब के अंदर, है ना। इन विवो मीन्स किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर, तो इन विट्रो। तो लैब के अंदर अगर हम डिजायर डीएनए को लाइक कॉपी करा रहे हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे? तो पहला आपका ऑप्शन क्या है, that is a genetic profiling. इसको हम डीएनए प्रोफाइलिंग भी बोल सकते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि किसी, किसी पर्टिकुलर लाइक किसी इंडिविजुअल्स की हम उसकी डीएनए कैरेक्टर को आइडेंटिफाई करते हैं, ओके। तो ये तो होगा नहीं। सदर्न ब्लॉटिंग सिंपल सा कि कितना अमाउंट ऑफ डीएनए, कि यहाँ पे स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस है या नहीं है, मीन्स यहाँ पे डीएनए को डिटेक्ट किया जाता है, तो ये भी होगा नहीं। यहाँ पे कॉपीज़ की बात करनी है। Option number C, that is the polymer chain reaction. तो पॉलीमर चैन रिएक्शन में क्या होता है कि हम जो हमारा डिजायरेबल डीएनए है उसके हम मल्टीपल कॉपीज़ बना सकते हैं, तो ये आपका आंसर हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी क्या दे रखा है, that is the gene cloning. तो देखो जीन क्लोनिंग का मतलब ये होता है किसी पर्टिकुलर जीन को हम क्लोन कराते हैं ना अपनी मर्जी के हिसाब से, तो ये भी हो सकता है। बट यहाँ पे पर्टिकुलर डीएनए की बात हो रही है, तो डीएनए के लिए हम जो यूज़ करेंगे word that is the polymer chain reaction, है ना, क्योंकि उसके अंदर डीएनए की हम मल्टीपल कॉपीज़ करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी होगा आपका करेक्ट। जीन क्लोनिंग तो आप किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर भी हो जाएगा, जरूरत हो ना वो इन विट्रो ही करे, इन विवो भी हो जाता है। बैक्टीरिया के अंदर भी पर्टिकुलर जीन को इंसर्ट कर सकते हो, फिर बैक्टीरिया उसकी कॉपीज़ बना सकता है, तो वो इन विवो भी होता है। तो यहाँ पे इन विट्रो की बात की गई है तो सी ऑप्शन आपका होगा करेक्ट। बट आपका जो आंसर की है अगेन वो जो रिवाइज आंसर की उसके अंदर आपका डी दे रखा है, तो मेरे हिसाब से डी तो नहीं होगा, आपका सी आंसर होगा ना। Question number 83, the C D N A clone different from genomic D N A clone by. तो देखो इसके लिए आपको सिंपल सा पता होना चाहिए कि डीएनए है, ओके, डीएनए से आरएनए बनता है, एमआरएनए बनता है, ओके, और फिर आरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन। तो डीएनए से जब एमआरएनए बनता है उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। एंड एमआरएनए से जो प्रोटीन बनता है उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसलेशन। एंड डीएनए से डीएनए बनता है उसको बोलते हैं रेप्लिकेशन। इतना तो आपको पता है। तो आपको पता है जब डीएनए से एमआरएनए बनता है तो बीच में आपका एक सुना होगा आपने, वेट, H N R N A, है ना, H N R N A, heterogeneous R N A. फिर वो H R N A convert होता है into the M R N A. उसके बीच में बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, लाइक स्प्लाइसिंग होती है, कैपिंग होती है ना। तो देखो एच एन आर एन ए के पास क्या होता है कि मान लो ये आर एन ए है, आर एन ए के पास एक्सोन होगा, एक्सोन होगा और यहाँ पे इंट्रोन होगा। तो हमें क्या करना है, इंट्रोन को रिमूव करना है, मीन्स स्प्लाइसिंग प्रोसेस। तो इस इंट्रोन रिमूव होगा, फिर एक्सोन का रीजॉइनिंग होगा, तो फिर जब कहीं जाके एक्सोन बनेगा वो उसको हम बोलेंगे एम आर एन ए, है ना। जब उसके अंदर इंट्रोन होगा तो उसको हम हेट्रोजेनस आर एन ए बोलेंगे, बट जब स्प्लाइसिंग कैपिंग सब हो जाएगी तो उसको हम बोलेंगे एम आर एन ए। तो ओवरऑल चीज़ क्या है कि एम आर एन ए के पास क्या चीज़ नहीं होती, इंट्रॉन नहीं होता है। ओके, क्या चीज़ नहीं होती है, इंट्रॉन नहीं होता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि एम आर एन ए के पास क्या नहीं है, इंट्रॉन नहीं है। तो देखिए अगर ये एम आर एन ए वापस डी एन ए के अंदर कन्वर्ट होता है तो जो डी एन ए बनता है उसको, उसी को हम क्या बोलते हैं, सी डी एन ए। क्या बोलते हैं हम उसको, सी डी एन ए। तो श्योर सी बात है, तो सी डी एन ए के पास क्या चीज़ नहीं होगी, इसके पास एम आर एन ए के पास अगर इंट्रॉन नहीं होगा तो इसके पास भी तो इंट्रॉन नहीं होगा, है ना। तो सी डी एन ए के पास क्या नहीं होगा, absence of introns. Option number B होगा आपका correct. Question number 84, the pressure exerted by swelling plant protoplast on the cell wall is called as. तो देखो आपको इस क्वेश्चन को समझने से पहले आपको तीन बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आपने सुना होगा हाइपरटोनिक, आपने सुना होगा हाइपर, हाइपरटोनिक, है ना। दूसरा आपने सुना होगा हाइपोटोनिक, हाइपोटोनिक। तीसरा आपने सुना होगा आइसोटोनिक। ये जो क्वेश्चन है ना, इस टाइप, इस ये जो नाम है ना, इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते ही आते हैं, एक, एक ना एक दो क्वेश्चंस आपको मिल ही जाएगा। तो इनके बारे में आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए। हाइपोटोनिक का मतलब क्या होता है, हाई कंसंट्रेशन, किसकी, सॉल्यूट की। मीन्स ये सेल है, सेल की जो बाहर है वहाँ पे क्या है, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन क्या है, ज़्यादा है। अगर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो वाटर क्या होगा, सेल के बाद वाटर क्या होगा, कम होगा। वाटर कम होगा तो ऑब्वियसली बात है कि इसके जो अंदर जो वाटर है वो क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। बाहर निकलने की वजह से वो सेल क्या हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी, है ना। तो हम एनिमल के केस में हम श्रिंक वर्ड यूज़ करते हैं, प्लांट के केस में हम प्लाज्मोलाइसिस वर्ड यूज़ करते हैं। ओके, तो ये सेल श्रिंक हो गई हाइपरटोनिक इन नेचर में। हाइपर मीन्स ज़्यादा, क्या ज़्यादा, सॉल्यूट ज़्यादा, कहाँ पे, बाहर, बाहर सॉल्यूट ज़्यादा तो वाटर क्या है, कम है, वाटर बाहर कम है तो अंदर से वाटर बाहर आ जाएगा, इसकी वजह से क्या होगा, सेल श्रिंक हो जाएगी। ओके, वो होता है हम हाइपोटोनिक। इसका जस्ट ऑपोजिट होता है हाइपोटोनिक। ओके, उसका जस्ट ऑपोजिट क्या होता है, हाइपोटोनिक। क्या होता है कि देखो ये जो सेल है, सेल के बाहर क्या है, हाइपो मीन्स कम, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन बाहर क्या है, कम, तो वाटर की कंसंट्रेशन बाहर क्या हो जाएगी, ज़्यादा। अगर बाहर पानी कम है तो वो पानी कहाँ चल जाएगा, अंदर। पानी अंदर जाने की वजह से क्या हो जाएगा, सेल क्या हो जाएगी, स्वेल हो जाएगी, फूल जाएगी। ओके, सेल फूल जाएगी तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये सेल क्या करेगी, सेल के चारों ओर सारी वॉल के ऊपर प्रेशर लगेगा। ऐसे उसको होता है ना, ऐसे स्वेलिंग की वजह से एकदम प्रेशर मीन्स प्रेशर उसके ऊपर एक्सर्टेड होगा। तो इस कंडीशन में जो प्रेशर स्वेलिंग की वजह से जो प्रेशर एक्सर्टेड कर रहे हैं उस प्रेशर को हम बोलते हैं टर-, टर्जर प्रेशर। क्या बोलते हैं हम, टर्गर प्रेशर। ओके, ये तो क्वेश्चन में पूछा गया है the pressure exerted by swelling plant protoplasm. ये प्रोटोप्लाज्म जब स्वेल हो गया ऑन द सेल वॉल, जब सेल वॉल के ऊपर जो प्रेशर लगाया जा रहा है उस प्रेशर को हम क्या बोलते हैं, that is the turgor pressure. I hope आपको समझ में आ गया होगा। आइसोटोनिक में वही है, दोनों सॉल्यूट एंड सॉल्यूट की कंसनट्रेशन सॉल्वेंट की कंसनट्रेशन इक्वल होती है, तो कोई भी एक्सचेंज नहीं होगा, जैसा सेल वैसे है वैसे ही रहेगी, है ना। तो ये होता है आपका तीनों में बेसिक डिफरेंट। इसका कुछ भी स्टोरी बना के कैसे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखना। तो आपका टर्गर प्रेशर होगा आपका answer. Question number 85, the stomata open in night and close in day time is called. Sure सी बात है, कैम्प, कैम्प प्लांट जो कि, अ, डेजर्ट एरिया के अंदर होता है ना। क्यों होता है, क्योंकि जो स्टोमेटा होता है वो अगर स्टोमेटा अगर, क्योंकि वहाँ पानी की कमी होती है। ओके, डेजर्ट एरिया में क्या होता है, पानी की कमी होगी, पानी की कमी होगी तो ऑब्वियसली बात है उसका जो स्टोमेटा होगा सनलाइट की प्रेजेंस में ओपन नहीं होगा, क्योंकि अगर सनलाइट गिरेगी, अगर स्टोमेटा ओपन हो गया तो पानी सब बाहर निकल जाएगा ना इवोपरेशन के थ्रू, एंड ऑलरेडी वहाँ पानी की कमी है, फिर ऑल, अ, स्टोमेटा ओपन की वजह से और पानी बाहर निकल जाएगा, तो वो प्लांट कैसा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा, रह नहीं पाएगा। तो इस कंडीशन में जो, जो प्लांट है जो ड्राई एरिया के अंदर रहता है उसके अंदर जो स्टोमेटा होता है वो रात के टाइम ही ओपन होता है, दिन के टाइम क्या होता है, क्लोज होता है। तो इस टाइप की जो प्लांट्स होते हैं उसको हम बोलते हैं हम CAM plant. Okay, so option number C होगा आपका करेक्ट। एंड जो स्टोमेटा होता है उसको हम बोलते हैं संकल stomata. C four and C three तो इसकी जो स्टेमिट, स्टोमेटा होता है वो डे के टाइम ओपन होता है, नाइट में, अ, बंद होते हैं ना, तो ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर आपका होगा सी करेक्ट। तो इस वीडियो के अंदर हमने 85 क्वेश्चंस को डिस्कस किए। नेक्स्ट, अ, बाकी के जो क्वेश्चंस है लाइक 15 क्वेश्चंस रहे वो नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। साथ ही साथ अगर आपने, अ, अगर आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करना चाहते हो तो at the rate kavish academy मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, तो आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। वहाँ पे अगर आपको कोई बुक्स लाइक पाथ फाइंडर की पीडीएफ एक्सेट्रा की ज़रूरत है तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी। So thank you so much for watching my video. Bye bye, take care.